भारत और वेस्टिन डीज के बीच तरीनिदाद के पोर्ट ओफ एस्पेन में खेले जा रहे है टेस्ट डीज के दूसरे मुकाबले में विराट कोहली ने करियर का अपना 29 टेस्ट सतक पूरा कर लिया इस तरह विराट कोहली ने टेस्ट सतकों के मामले में आस्ट्रेलिया के दिगज बल्लेबाज डॉन ब्रेडमेन की बराबरी कर ली है ब्रेडमेन ने भी 39 सतक ही जमाए थे दुनिया में कुल 15 बल्लेबाजों ने ही इससे जादा सतक जमाए हैं सचीन तेंदुलकर 51 टेस्ट सतक के साथ पहले अस्थान पर है भारतिय बल्लेबाजों में सचीन के अलावा राहूल दर्वीर ने 36 सतक और सुनिल गाउसकर ने 34 सतक लगाए हैं और ये ही विराट कोहली से ज्यादा सतक जमाने वाले खिलारी हैं विराट इंटरनेशनल किर्केट में अब तक 76 सतक जमा चुके हैं उन्होंने 29 टेस्ट सतकों के अलावा वनडे में 46 और T20 इंटरनेशनल में एक सतक जमाया है इंटरनेशनल क्रिकेट में विराट से ज्यादा सतक सिर्फ सचीन तेंदुलकर ने बनाया है और उनके नाम सो सतक है विराट ने 55 महीने के बाद विदेश में कोई टेस्ट सतक जमाया विदेशी जमीन पर इससे पहले उनका आखरी टेस्ट सतक दिसंबर 2018 में औस्ट्रेलिया की खिलाब पर्थ में आया था बताने कि यह विराट कोहली के अंतराश्टिय क्रिकेट का 500 मैच था और इस मैच में उन्होंने यह उकलबधी हाशिल किया है